अलो फ्रैंड्स मेरे यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तों आप सब लोगों की बाहरी डिमांड के वज़े से हम लेकर आया है कक्षा 9 का जो पेपर है स्वास्ते में सारे सिक्षा इसका पूरा के पूरा स्वालुशन विद आंसर तो एक भी प्रशन को आपको छोड़ना नहीं है सभी प्रशनों के उत्तर आपको बताए जाएंगे तो वीडियो में अंतक बने रहे हैं क्योंकि आपके लिए इतनी मेहनत किया है तो आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है और अपने दोस्तों में भी सेयर करना ह तो पहला क्यूशन है आपका सारीरिक शिक्षा का लक्ष क्या है तो सारीरिक शिक्षा का लक्ष है व्यक्ति का सारीरिक विकास सारीरिक शिक्षा सारीर की शिक्षा तो व्यक्ति का सारीरिक विकास next question number 2 बाल्य वस्ता काल है तो दोस्तों बाल्य वस्ता काल है वो मुख्यता माना जाता है 2 से 12 वर्स तक तो यहां देखिए option में 2 वर्स कहीं भी नहीं दे रखा यहां दे रखा है 0 से 6 6 से 12 इस दोनों को combination है तो mostly जो माना जाएगा इसमें वो माना जाएगा option number से आपका सही उत्तर रहेगा तीसरा number का question है चिन्नित आसन का नाम बताईए तो चिन्नित आसन का जो नाम है चित्रित आसन का नाम जो चित्र में दे रखा है आसन उसका नाम है सलभासन क्या नाम है सलभासन 4 नमर question है आप अपनी शक्तियों का सरवादिक उपयोग कब कर सकते हैं जब आपका तन अच्छा हो जब आपका मन अच्छा हो आप पूर्णितया स्वस्त हो आपके पास अधिक धनू तो इसका जो उत्तर रहेगा वे रहेगा आप पूर्णितया स्वस्त हो क्योंकि जब आप पूर्णते स्वस्त रहेंगे तो आपका तन भी अच्छा रहेगा, आपका मन भी अच्छा रहेगा, और सरी स्वस्त रहेगा तो आप धन भी कमा पाएंगे तो आपका स्वस्त रहना बहुत जरुरी है Qp. 5 है नीबू, आंवला, संत्रा में कौन सा vitamin पाया जाता है तो इन तीरों में vitamin पाया जाता है vitamin C क्योंकि जो घट्टी चीज़ होती है उनमे vitamin C पाया जाता है और vitamin C की कमी से जो रोग होता है वह इसकर भी रोग होता है आपको सारे connection बता दिये आपसे पूछा जा सकता है विटामिन C की कमी से कौन सा रोग होता है तो आपको पता होना चीए इसकर भी रोग होता है और नीवू आमला संत्राम क्या पाय जाता है विटामिन C पाय जाता है और सूरज की जो रोजनी में पाय जाता है वितामिन डी पाये जाता है आपको ये भी याद रखना है Next है आपका question number 6 आपकी उम्र 13 वर्स से 19 वर्स के बीच है आप विकास की कौन सी अवस्ता में हैं तो हम है विकास की योगन अवस्ता हम योगन अवस्ता के अंदर हैं साथ नमर क्यूशन है व्यायाम किसे कहते हैं तो आपके लिए हमने क्यूशन लिखे हुए हैं क्योंकि आप बोल रहे थे लॉग क्यूशन के आंसर नहीं बताते लॉग क्यूशन के आंसर नहीं बताते तो यह देखिए व्यायाम किसे कहते हैं व्यायाम एक सारीरिक गतिविद जो आपको सारीरिक fitness हाशल करने में मदद करता है इसका आंसर ये रहा Next question number 9 आपका विद्याल हाईवे के पास है तो आपके विद्याल हाईवे के पास है कौन-कौन से प्रदूशन का प्रभाव होगा हाईवे के पास है तो सबसे बड़ा प्रदूशन होगा निकलेगी उससे वायू प्रदूश्यत होगी और जो हौरन बजेंगे गाड़ियों के उससे द्वनी प्रदूशन होगा और बहानों में कोई सवारी जा रही है कोई भी वो खचरा पहकेगी तो उससे बूमी प्रदूशन भी होगा इस प्रकार यह प्रदूशन आपके होंगे तो बढ़ते हैं दस नमबर क्यूशन की और उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब कर लें नोटिफिकेशन वेल को ओन कर लें जिससे आपको हर वीडियो की अपडेट टाइम से मिल सके अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को शेयर करना ना भूलें इसी तरीके से आपको वार्शिक परिक्षा में भी साथ बने रहेंगे हम तो आप भी साथ दें नेक्स्ट क्यूशन नमर दस दुरगटना होने पर चिक्सा सुविधा आने से पूर दुरगटना ग्रस्त व्यक्ति को जो चिक्सा दी जाती है उसे क्या कहते हैं तो उसे क्या कहते हैं हम उसे कहते हैं हम प्रात्मिक चिक्सा नेक्यूशन है आपके बोजन में कौन-कौन से तत्व होने चाहिए जिससे आप संत्रित बोजन कहते हैं तो हमारे बोजन में क्या क्या होना चाहिए प्रोटीन होना चाहिए विटामिन होना चाहिए बसा होनी चाहिए कार्वाइडरेट होने चाहिए ये सारे तत्व हमारे बोजन में पर्याप्त मात्रा में होने चाहिए 12. क्यूशन है सारीरिक शिक्षा में सरीर के विकास के साथ अन्य कौन से विकास विक्ती में होते हैं तो सारीरिक विकास के साथ साथ विक्ती में कौन से विकास होते हैं मानसिक विकास भी होते हैं सामाजी के विकास भी होते हैं, सम्वेद नात्म के विकास भी होते हैं, ये सारे विकास होते हैं, लिखते जाएं आप आंसर, अगर आपको वीडियो थोड़ा तेज लग रहा है तो आप स्लो करके भी देख सकते हैं इसको, नेक्स्ट है आपका क्यूशन, आपके विद्याले में सारे रिक शिक्षक द्वारा कौन से वियायाम करवाये जाते हैं, किनी पांच के नाम लिखिए, तो इसका जो आंसर रहेगा, वो आप सभी को बखू भी पता होगा, आपके स्कुल में आपके शिक्षक आपसे कौन-कौ इसके अलावा कौन-कौन से आसन, बज़रासन, बुजगासन, बाकी वियायाम भी आपसे करवाते होंगे, तो आपको पांच वियायाम के नाम लिखने हैं, चौदर नम्बर क्यूशन है, राजीव गांदी खेल ओलम्पिक में कौन-कौन से खेल सामिल थे, नाम लिखिए, तो उसमें सामिल थे, कबटी, क्रिकेट, बॉली बॉल, बास्केट बॉल, एथलेटिक्स, उची कूद, लंबी कूद, नेक्ट क्यूशन है, क्यूशन नमर 15, सामाने रूप से आग से जलने पर आप किन-किन उपचारों का प्रयोग करोगे, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे सबसे पहले हम देखिए, वहाँ पर जगे नहीं है, तो इसका अंसर हमने नीचे लिखा है, आप क्या करेंगे, हम करेंगे, आग लगने पर सही हम से काम लेंगे, यदि आपके पास अगनी शामक यंत्र है, तो आप उसे हैंडल करना चाहते हो, तो उसे सक्रिय करें, आग ब अगर धन खो गया, तो कुछ नहीं खोया, स्वास्त खो गया, तो सब कुछ खो दिया, इस पश्ट कीजिए, इसका मतलब यह है, अगर आपका स्वास्त खराब हो गया, यानि कि आप बीमार पड़ गए, तो आप धन भी नहीं कमा पाओगे, क्योंकि आपकी तबियत खराब नहीं सरी तबियत खराब रहेगी, तो आप धन तो कमाओगे नहीं, क्योंकि आप कमाने जाओगे नहीं, नेक्ट है आपका लास्ट क्यूशन, 17 नमबर क्यूशन, चिन्नित दो आसनों के नाम बताकर इन्हें करने की विदी और फायदे लिखिए, तो यह आपके हो गए सार और उनके आंसर, अगर आपको वीडियो वागई में अच्छा लगाए, तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और यह देखें, दो क्यूशन और हैं, सुरी हमने नीचे देखा नहीं, दो क्यूशन और हैं, 18 नमबर क्यूशन है, सराब सिग्रेट गु और जो भी आते हैं, इन पर चेतावनिया भी देखे होंगी, तो इनसे कैंसर होने का खत्रा रहता है, सबसे पहले क्या करें, उनको इस बारे में अवगत कराएं, और अगर वो इससे बहुत आदी हो जाते हैं, इन सब चीजों के बहुत ज्यादा, तो आपको किसका सारा ले पड़ सकता है, वहाँ से इतका उपचार किया जा सकता है, लाश्ट है आपका क्यूशन है, विद्यार्तों की जीवन सहली में मोबाइल फॉन किस प्रकार उनके मानसिक, स्वास्त, सारेरिक, स्वास्त और भावनात्मक स्वास्त पर प्रवाब डाल रहा है, इस पर अपने मोबाइल में गुशे रहेंगे, और कुछ भी चीज़ उनको याद नहीं रहेगी, हर चीज़ कुछ भी उनको सर्च करनी होगी, मोबाइल के अंदर सर्च करेंगे, उनकी नौलेज पावर बहुत कम हो जाएगी, और जो भी खेल वगेर होते हैं, वो मोबाइल के अंदर ही तो इससे उनका सारी रिक विकास भी रुप जाएगा और जो मोबाइल पर वो वाइलेंस देखते हैं उससे वो भावनात्वक स्वास्त पर भी उनका प्रवाब पड़ेगा तो ये हमारे विचार थे आपके विचार क्या है आप कमेंट्स में बताएं और वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और ज्यादा ज्यादा शियर करें ग्रुप से जुड़ना है हमारे वाट्सप ग्रुप से तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है चाहें और वहां से जुड़ें मिलते हैं नेक्ट वीडियो में सभी क एक्जाम के लिए best of luck, thank you